तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar में आगे बढ़ते हुए Urdu grammar के कुछ और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से ये सारे टॉपिक को समझने वाले हैं। ये हर एक टॉपिक से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नो डाउट जिस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप लोगों को बता दिया जाएगा कि किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हर एक टॉपिक को एकदम डीपली हम लोग समझेंगे। और पता है नई बात क्या है, Urdu grammar नए अंदाज में क्यों लिखा जा रहा है, इसमें नई बात यह है कि सारे टॉपिक को समझ लेने के बाद, सभी टॉपिक को कवर कर लेने के बाद लास्ट में कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। अगर आप लोग कंप्लीट टॉपिक को समझ गए हैं तो फिर आप लोग जो है ना लास्ट में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वीडियो के लास्ट में, उसका आंसर आप लोग आसानी से बता सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो के लास्ट में बने रहिएगा। और यहाँ तक कि कुछ इंपॉर्टेंट बात भी आप लोगों को, आप लोगों से हमें करनी है तो वो हम लोग वीडियो के लास्ट में करेंगे। सबसे पहले टॉपिक को समझ लेते हैं और जो हम लोगों को सीखना है, समझना है, सबसे पहले इसको कवर कर लेते हैं। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Urdu grammar for class tenth और ट्वेल्थ, यानी कि दोनों क्लास के स्टूडेंट के लिए है। इसके अलावा अगर आप किसी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि Urdu grammar सभी एग्जाम के लिए होता है, आप लोग जानते ही हैं। ठीक है, तो आप किसी भी एंट्रेंस या फिर किसी भी क्लास की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, आज का ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे Ism nakrah. Ism nakrah और इस्म मारफा दोनों तो मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में। मेक श्योर कि आप लोगों ने इसका पहला वाला वीडियो देख लिया हो, ऑलरेडी बताया जा चुका है। एक बार फिर से बता देती हूँ, Ism nakrah किसे कहते हैं? किसी भी चीज़ का आम नाम जिससे पूरी जाति का पता चले। जैसे कि मैं कहूँ कि मैं शहर में रहती हूँ, तो शहर मतलब मैं कोई एक स्पेशल शहर का तो नाम नहीं ली, शहर से किसी भी शहर, कोई भी शहर हो सकता है, शहर की पूरी जाति आ जा रही है, यानी कि शहर जो है ना वो एक आम नाम है। ठीक है, तो शहर ये लफ्ज़ क्या कहलाएगा? Ism nakrah. मैं कहूँ कि मैं नदी के किनारे खड़ी हूँ, तो नदी में तो कोई स्पेशल नदी का नाम नहीं बताई मैं, मैं सिर्फ बोली नदी, नदी में तो कोई भी नदी हो सकती है, नदी की पूरी जाति आ जाएगी, तो नदी लफ्ज़ क्या कहलाएगा? Ism nakrah कहलाएगा। मतलब किसी भी चीज़ का आम नाम क्या कहलाता है? Ism nakrah कहलाता है। और इस्म मारफा ख़ास नाम को कहते हैं। जैसे कि मैं नदी में एक स्पेशल नाम, एक स्पेशल नदी का नाम ले ली, गंगा नदी, मैं गंगा नदी के किनारे खड़ी हूँ, तो ये एक स्पेशल ख़ास नाम हो गया गंगा नदी, तो वो हो जाएगा इस्म मारफा। तो I hope आप लोगों को Ism nakrah समझ में आ गया होगा। Ism nakrah की किस्मों को समझने वाले हैं। ठीक है, Ism nakrah के पांच किस्म हैं, यानी कि पांच टाइप हैं, पांच प्रकार हैं। पहला है Ism mokabbar, दूसरा है Ism mosaggar, तीसरा है Ism alah, चौथा है Ism saut, पांचवा है Ism zarf। ज़्यादा बात ना करते हुए डायरेक्ट हम लोग मुद्दे पर आते हैं और टॉपिक को समझते हैं।
Ism nakrah की जो पहली किस्म है, यानी कि पहला टाइप Ism mokabbar। मुकब्बर का मतलब होता है बड़ा किया हुआ, यानी कि जिस नाम से बड़ापन जाहिर हो उसे कहते हैं हम लोग Ism mokabbar, जैसे कि बालटा। और मुसग्गर का मतलब होता है छोटा किया हुआ, यानी कि वह नाम जिससे छोटापन जाहिर हो उसे कहते हैं हम लोग Ism mosaggar, जैसे कि बाल्टी। अब देखिए बाल्टा और बाल्टी दोनों को कंपेयर कीजिए, आप लोगों को पता चलेगा कि बाल्टी और बाल्टा दोनों में जो है ना बाल्टी छोटी है और बाल्टा बड़ा है, यानी कि बाल्टा से लग रहा है कि हाँ बड़ा, यानी कि बड़ापन जाहिर हो रहा है, बाल्टा इस नाम से बड़ापन जाहिर हो रहा है, तो क्या कहेंगे बाल्टा को, Ism mokabbar कहेंगे। और बाल्टी छोटापन जाहिर हो रहा है ना, लग रहा है ना कि बाल्टा से बाल्टी छोटी है, ठीक है, तो बाल्टी को क्या कहेंगे हम लोग, मुसग्गर कहेंगे। उसी तरीके से बाग है और बागीचा है, तो बागीचा मतलब लग रहा है ना कि बाग से छोटा है बागीचा और बागीचा से बड़ा है बाग, तो बाग से बड़ापन जाहिर हो रहा है और बागीचा से छोटापन जाहिर हो रहा है, तो बाग को कहेंगे Ism mokabbar और बागीचा को कहेंगे Ism mosaggar। बस यही बात है। संदूक हो गया Ism mokabbar और संदूकचा हो गया क्या, Ism mosaggar, ठीक है। अब क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में इसी तरीके से पूछा जाता है कि मुंदरजा ज़ैल में से Ism mokabbar की पहचान करें, नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, बाकी तीन ऑप्शन में Ism mosaggar रहेगा और कोई एक ऐसा ऑप्शन होगा जिसमें Ism mokabbar रहेगा और उसको आप लोगों को पहचान करनी है। तो ये कितना आसान है, बस देखना है कि किस नाम से बड़ापन जाहिर हो रहा है उसे Ism mokabbar टिक कर देना है और जिस नाम से छोटापन जाहिर हो उसे Ism mosaggar टिक कर देना है। क्वेश्चन पूछने का वही हो सकता है कि कोई एक लफ्ज़ उठा ले, जैसे कि मान लीजिए संदूकचा उठा लिया और कहेगा कि संदूकचा मुंदरजा ज़ैल में से कौन सी किस्म है, और ऑप्शन में जिस भी ऑप्शन में Ism mosaggar दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर दीजिएगा, क्योंकि संदूकचा जो है ना इस्म की कौन सी किस्म है, तो इस्म का Ism mosaggar ये किस्म है, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछने का यही दो तरीका रहेगा, या तो कोई एक लफ्ज़ उठा लेगा और कहेगा कि बताइए ये इस्म की कौन सी किस्म है, कौन सा टाइप है, या फिर क्वेश्चन पूछेगा इस तरह कि मुंदरजा ज़ैल अल्फाज में से Ism mokabbar की पहचान करे, या फिर अगर मुसग्गर पूछना रहेगा तो Ism mosaggar की पहचान करे। यही होता है क्वेश्चन पूछने का तरीका। सोचिए कितना आसान है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये दोनों टॉपिक समझ में आ गया होगा। Ism nakrah की तीसरी किस्म है, तीसरा टाइप Ism alah। Ism alah उस तरह के इस्म को कहते हैं जो औज़ार या फिर हथियार को ज़ाहिर करे, यानी कि आप सिंपल याद रख लीजिए कि औज़ार या फिर हथियार के नाम को हम लोग क्या कहते हैं, Ism alah कहते हैं। जैसे कि चाकू, चाकू दोनों काम में आता है, औज़ार के हाथ में, औज़ार के तौर पर भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं और हथियार के तौर पर भी, ठीक है। तो चाकू क्या होगा, Ism alah कहलाएगा। हथौड़ी, ये भी एक तरह से औज़ार ही है, तो हथौड़ी क्या कहलाएगा, Ism alah। थर्मामीटर, तो ये भी क्या है, एक औज़ार है, औज़ार का नाम है, तो औज़ार या फिर हथियार का नाम क्या कहलाएगा, Ism alah कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं, चौथा टाइप है Ism saut।
सौत, इससे याद रखिएगा कि किसी भी आवाज़ का नाम, चाहे वो किसी भी चीज़ का आवाज़ क्यों ना हो, क्या कहलाता है, Ism saut कहलाता है। यानी कि आवाज़ों के नाम को हम लोग Ism saut कहते हैं, जैसे कि म्याऊं म्याऊं, भो भो, कुकू, ढब ढब, छम छम, काएँ काएँ, भैं भैं, वटेवर, मतलब जो भी आप आवाज़ सुन रहे होंगे, ठीक है, आप अपने ज़िंदगी में जो भी आवाज़ सुने होंगे, सभी आवाज़ों के नाम क्या कहलाएंगे, Ism saut कहलाएंगे, ठीक है। और पांचवा जो टाइप है और आखिरी, वो है Ism zarf। Ism zarf ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मतलब इसके पास मैं स्टार लगा दे रही हूँ, इससे बहुत सारा क्वेश्चन, चाहे क्लास टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ हो, बहुत पूछा जाता है, ठीक है। मतलब Ism zarf से ही तीन चार क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं ऑब्जेक्टिव में, सोचिए कितना ये इंपॉर्टेंट है। और है ये कुछ भी नहीं, Ism zarf मतलब कि किसी भी जगह या फिर वक्त के नाम को कहते हैं। जगह या फिर वक्त का नाम क्या कहलाता है, Ism zarf कहलाता है। जैसे कि सुबह वक्त का नाम है ना, शाम वक्त का नाम है ना, दोपहर, रात, ये सब क्या कहलाएगा, वक्त का नाम है। या फिर कोई भी जगह का नाम हो, जैसे कि ईदगाह, अस्पताल, स्कूल, ठीक है, तो जगह का नाम हो या फिर वक्त का नाम हो, क्या कहलाएगा, Ism zarf कहलाएगा। अब इसी बेस पर जो है ना, Ism zarf को दो भागों में बांटा गया है, यानी कि Ism zarf की दो टाइप है, दो किस्में हैं, Ism zarf zama और दूसरा है Ism zarf maka। Ism zarf zama उस तरह के इस्म को कहते हैं जो सिर्फ वक्त का हो, वक्त का नाम हो, ठीक है, मतलब कि वक्त के नाम को, सिर्फ वक्त के नाम को कहते हैं हम लोग Ism zarf zama, और सिर्फ जगह के नाम को कहते हैं Ism zarf maka। फिर से सुनिए, सिर्फ वक्त यानी कि समय के नाम को कहते हैं हम लोग Ism zarf zama, और सिर्फ जगह के नाम को कहते हैं हम लोग Ism zarf maka, ठीक है। तो सुबह, शाम, दोपहर, रात, ये सब भी नाम क्या कहलाएंगे, वक्त के नाम है ना, तो ये Ism zarf zama कहलाएंगे। और ईदगाह, अस्पताल, स्कूल, ठीक है, ये सभी नाम जगह के नाम है, तो इसी वजह से ये Ism zarf zama कहलाएंगे, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक बार क्विक रिवीजन करते हैं हम लोग। Ism mokabbar बड़े, जिस नाम से बड़ापन जाहिर हो उसे Ism mokabbar, जिस नाम से छोटापन जाहिर हो उसे Ism mosaggar, किसी भी औजार या फिर हथियार का नाम Ism alah, और उसके बाद से किसी भी आवाज़ का नाम Ism saut, और किसी भी जगह या फिर वक्त के नाम को हम लोग कहते हैं Ism zarf। और इसी बेस पर Ism zarf को दो भागों में बांटा गया है, Ism zarf zama और Ism zarf maka। सिर्फ वक्त के नाम को ज़मा यानी कि Ism zarf zama कहते हैं, और सिर्फ जगह के नाम को Ism zarf maka कहते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि आप लोग फटाफट वीडियो को लाइक कर दें। जो कुछ भी आज की इस वीडियो में समझाया गया है समझ में आए तो then like तो बनता है, do like and do share, जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, ठीक है। अब टाइम आ गया है आप लोगों को होमवर्क देने की, ठीक है। तो मैं आप लोगों को क्वेश्चन देती हूँ और आप लोग को कमेंट बॉक्स में आंसर लिखकर बताना है, ठीक है। Ism nakrah की ये पांचों टाइप समझ गए हैं आप लोग। अब आप लोगों को ध्यान से देखिए क्या करना है। सबसे पहला जो टाइप है Ism mokabbar, Ism mokabbar का तीन एग्जाम्पल कमेंट बॉक्स में लिखना है। उसी तरीके से Ism mosaggar का तीन एग्जाम्पल कमेंट बॉक्स में लिखना है। ये बहुत ही ज़्यादा आसान है। Ism mokabbar लिख दीजिएगा और डैश देकर इसका तीन एग्जाम्पल लिखना है, ठीक है। उसी तरीके से Ism mosaggar लिख दीजिएगा और डैश देकर इसका तीन एग्जाम्पल लिखना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तीसरा जो टाइप है Ism alah, इसका भी तीन एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा आसान है। ये तो खुद चाकू, हथौड़ी, थर्मामीटर, ठीक है, उसके अलावा तलवार हो गया, कैंची हो गया, बहुत सारे एग्जाम्पल हो जाएंगे। आप लोग खुद सोचिए, मतलब जो मैं लिख दी हूँ वो उसके अलावा, मतलब इसको छोड़कर आप लोग खुद सोचकर जो है ना कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। चौथा Ism saut का भी आप लोगों को तीन एग्जाम्पल कमेंट बॉक्स में लिखना है और Ism zarf, सिर्फ Ism zarf का आप लोग तीन एग्जाम्पल लिखिएगा, चाहे अब वो वक्त का नाम हो या फिर जगह का नाम हो, ठीक है। तो ये आप लोगों का होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में आंसर आप लोगों को लिख कर बताना है। अब ज़रा कुछ इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं और तब मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने का मौका दूंगी, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, जैसा कि आप सभी लोग कह रहे थे कि मैम क्लास टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ हो, जल्दी जल्दी ऑब्जेक्टिव कराइए, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट तो काफ़ी एक्साइटेड थे, हालांकि क्लास टेंथ वाले स्टूडेंट का उतना ज़्यादा मतलब वो काफ़ी एक्साइटेड नहीं दिख रहे हैं, लेकिन हाँ ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट में एक्साइटमेंट दिख रहा है। तो मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का बहुत जल्द chapter wise objective question start होने वाला है। डेट और टाइमिंग आप लोगों को बता दिया जाएगा, कम्युनिटी में पोस्ट करके आप लोग कम्युनिटी देखते रहिएगा, ठीक है। टेंथ क्लास की बात करें तो टेंथ क्लास वाले स्टूडेंट जो है ना वो उतना ज़्यादा एक्साइटेड अभी नहीं रह रहे हैं, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि अगर आप लोग चाहेंगे तो बेशक हो सकता है। बस लाइव क्लास के ज़रिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने में तभी मज़ा आता है जब ज़्यादा संख्या में स्टूडेंट जुड़े हुए हों, आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़े हुए हों। तो क्लास टेंथ वाले स्टूडेंट से मैं यही कहना चाहती हूँ कि अगर आप लोग चाहते हैं कि टेंथ क्लास के उर्दू का चैप्टर वाइज हर एक चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाइव क्लास के माध्यम से हो, तो फिर आप लोगों को पहले से तैयार रहना पड़ेगा और काफ़ी संख्या में स्टूडेंट को जोड़ना पड़ेगा, तभी जो है ना आप लोगों को लाइव क्लास के ज़रिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया जाएगा। ये एक तरह से आप सभी लोगों की जिम्मेदारी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को जोड़ें और उसके बाद से लाइव क्लास में भारी संख्या में आप लोग जुड़ें, तब लाइव क्लास करने में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों से पूछने में, you know objective question live class करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, ठीक है। तो ये सारी बात हो गई। और क्लास ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट से मैं कहना चाहती हूँ कि जी हाँ, वही बात है, ट्वेल्थ क्लास की उर्दू का बहुत जल्द ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाइव क्लास के माध्यम से स्टार्ट होने वाला है, तो आप लोग भी रेडी हो जाइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके जो है ना आप लोग काफ़ी संख्या में आप लोग भी जो है ना स्टूडेंट को जोड़ दीजिए ताकि लाइव क्लास करने में मज़ा आए, क्योंकि मज़ा तभी आता है जब स्टूडेंट भारी संख्या में जुड़े हुए हों, ठीक है। तो जितने भी क्लास टेंथ या फिर क्लास ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट हैं, आप लोग को और कुछ नहीं करना है। अगर आप लोग चाहते हैं कि उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का या फिर किसी भी सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाइव क्लास के माध्यम से आप लोग को कंप्लीट कराया जाए, देन आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में स्टूडेंट को जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। आई होप आप लोग को हमारी बातें समझ में आ गई होंगी। अब जिस दिन से लाइव क्लास स्टार्ट होगा, जिस दिन से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाइव क्लास के माध्यम से कराया जाएगा, उस दिन का डेट और टाइमिंग कम्युनिटी पोस्ट में जो है ना पोस्ट कर दिया जाएगा, तो आप लोग कम्युनिटी पोस्ट देखते रहिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। आई होप आज के इस वीडियो में मैं जो कुछ भी आप लोगों को बताई समझाई, हमारी बातें आप लोगों को समझ में आई होंगी और आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर वगैरह कर ही दिया होगा। चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। नोटिफिकेशन कब आप तक सबसे पहले पहुँचेगा? जब आप लोगों ने सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लिया हो, ठीक है। तो मेक श्योर कि आप लोगों ने नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिया हो, नहीं तो वीडियो अपलोड होगा और आप तक नोटिफिकेशन जाएगा ही नहीं, ठीक है। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, ठीक। तो अब हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट urdu_grammar के टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।